वैसे ता कि अंदर सरकार दा एक रैंक एक पैंशन उते ऐलान काफी देर ना लायाए पर फिर वी ए फौजीयना वदर एतनार नूं हल करन विच बहुत मदद करेगा साबका फौजीयने वी सरकार देश फैसलिदा स्वागत कर देया अपनी पोखर ताल खत्म कर रहती है पर क्योंकि कुछ मसले हाली वी रही देने वो अपनी पोटेस्ट नूं जारी रखन दे तिन चार मसले उपर हाली वी दोवा मिचकार मत पेदने साबका फौजी चौणदे ने कि पेंशन नूं हर दो सालां बाद रिवाईज कीता जाए जिस वास्ते सरकार ने पंच सालां दा समा मिथे आए फौजी ये वी चौणदे ने कि पेंशन वास्ते 2013 दी थांते 2014 नूं बेस येर मनने जाए सरकार ने बाकी मसलिया नूं हल कारण वास्ते एक मेंबरी जुडिशनल कमिटी दे गठन करन दा इलान कीता है पर साबका फौजी चौन्दे ने कि एक कमिटी पंज मेंबरी होनी चाहिए जिस च तेन नमाएं दे उना दे यानी फौजीयां दे होन ओर ओपी नूं अनौंस करन वेड़े रख्या मंत्री ने एवी क्या सी कि जेड़े फौजीयां ने वौलंटरी रेटार्यमेंट स्कीम यानी वीरेस लईए उनना नूं इस नमी स्कीम दा फैदा नहीं मिलूगा इस मसले ते शायद रख्या मंत्री नूं पूरी जानकरी नहीं सी क्योंकि फौज वेच वीरेस वरगी कोई चीज नहीं ही दी जेड़े रख्या मंत्री नाल तिनने सर्विस चीफ हो थे मौजूद सन उनननू ए दसना चाहिदा सी कि फौज वेच कुझ लोगी अपनी रेटार्यमेंट तो पहलों फौज चड़न दी स्पेशल इजाजत लेंग देने ये उदों करदेने जेस वेड़े उनना दी कटो कार्ट मित्थी होई सर्विस पूरी हो जान दी है आते बहुत सारे किस्तांच और अगले रैंक वास्ते नजर अन्दाज हो जान देने यारी सुपरसीड हो जान देने सब तो ज्यादा पैंशनर्स दी तदात इससे कैटगरी दी है परदान मंतरी न अगले देन इस उपर अपनी सफाई देती है कि इना सारे नो ओर एपी दे फाइदे मिलनेगे मेरा ख्याल है कि परदान मंतरी नो दखल देके बाकी मसले भी हल कर देने फाजी साड़े मुल्क दी इज़त ने अते उना दे मसले हल करन वास्ते हर उपराला करना चाहिए